तो हेलो बच्चों, आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं एक नया क्वेश्चन। तो चलिए फटाफट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों, पहले मैं इस क्वेश्चन को इंग्लिश में पढ़ता हूँ। तो इंग्लिश में आपसे कह के रखा है, in the first test of mathematics a student gets 18 marks out of 25। In the second test of same weightage he got 22 marks. What percentage of marks did he get more in the second test? Hindi में कहा है, गणित के प्रथम टेस्ट में कुल 25 अंकों में से एक विद्यार्थी ने 18 अंक प्राप्त किए, जबकि दूसरे टेस्ट में इतने ही पूर्णांक में से उसने 22 अंक प्राप्त किए। दूसरे टेस्ट में उसे कितने प्रतिशत अंक अधिक प्राप्त हुए? तो चलिए फटाफट से इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पे लिखना होगा, पहले, पहले टेस्ट में प्राप्त अंक, पहले टेस्ट में जो प्राप्त अंक दिए हैं 18, आप ऊपर जाके देख सकते हैं, जैसे कि आप यहीं पे देख लीजिए कि यहाँ पे 18 अंक दिए हैं। फिर 25 अंकों में से, मतलब कि जो पूर्णांक दिए हैं वो 25 दिए हैं। तो आपने एक लोगों ने स्कूल में ये तो पढ़ा ही होगा कि जो परसेंटेज निकाला जाता है तो वो तो आपको निकालना आता ही होगा। तो हम अब यहाँ पे लिखेंगे हम लोग कि पहले टेस्ट में परसेंटेज अंक, पहले टेस्ट में जो परसेंटेज अंक होंगे वो आपको निकालना आता होगा eighteen upon twenty five into hundred हो जाएगा, क्योंकि 25 में से 18 अंक प्राप्त किए थे, तो eighteen upon twenty five into hundred तो इक्वल टू में आ जाएगा twenty five hundred twenty five, twenty five four जा हंड्रेड, मतलब पच्चीस कर पच्चीस, पच्चीस टक्कू सौ, तो अठारह एंड चार को मल्टीप्लाई कर देंगे मतलब गुणा, तो इक्वल टू में आ जाएगा 72%। फिर जो पहले टेस्ट में जो प्राप्त परसेंटेज अंक है वो 72 है। फिर अब हमको नीचे लिखना होगा दूसरे टेस्ट, दूसरे, सॉरी यहाँ पे दा लिख गया, दूसरे टेस्ट में प्राप्त अंक, दूसरे टेस्ट में प्राप्त अंक जो दिए हैं 22 हैं, ये यहाँ पे आप देखेंगे 22 हैं। फिर इसमें भी जो पूर्णांक है वो 25 ही है, क्योंकि लिखा है इतने ही पूर्णांक में से, मतलब कि 25 पहले में थे तो 25 इस वाले इस बार में भी है, तो 25 में से इसने 22 अंक प्राप्त किए हैं। तो इसमें भी परसेंटेज निकालने के लिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे दूसरे टेस्ट दूसरे टेस्ट में परसेंटेज मतलब प्रतिशत अंक। तो इक्वल टू में हो जाएगा बाईस बटे पच्चीस, इसमें भी परसेंटेज निकालना होगा। बाईस बटे पच्चीस गुणे सौ तो इक्वल टू में आ जाएगा पच्चीस इक्वल पच्चीस पच्चीस चौको सौ तो ट्वेंटी टू इंटू फोर कर देंगे तो इक्वल टू में एट्टी एट परसेंट आ जाएगा। फिर हमसे कहा गया है दूसरे टेस्ट में उसे कितने प्रतिशत अंक अधिक प्राप्त हुए हैं। मतलब कि जो पहले टेस्ट में हमको 72 परसेंट अंक प्राप्त हुए, दूसरे में 88 परसेंट जो अंक प्राप्त हुए हैं, तो पूछ रहा है दूसरे टेस्ट में कितने परसेंट अंक अधिक प्राप्त हुए। तो इसमें हम लोग सिंपली करेंगे 88 परसेंट माइनस सेवेंटी टू परसेंट, तो इक्वल टू में आ जाएगा 16 परसेंट अपना सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि 16 परसेंट जो है अधिक प्राप्त किए हुए हैं। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो अपना सही हो जाएगा। तो बच्चों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। ऐसे वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और हाँ बेल आइकन भी दबा लेना ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ वो आपको सबसे पहले मिले। तो, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।